माननीय न्याले का जो आदेश आया है उसे काफी रहत मिली है पर कहींने कहीं मन में दुविधा भी है दुविधा ये है कि इसमें कोई समय निधाइद नहीं है सुप्रीम कोट ने बिना कंस्ट्रक्शन प्लान के अगले तीन मेने में बैस को बचे हुए पैसे जमा करने के लिए कहा है ऐसा क्यों इन्हें पैसे लेने से पहले यह बताना चाहिए कि मेरा अपार्टमेंट मेरा टावर कब और कैसे तैयार होगा दूसरा जो बचे हुए पैसे हमें देने है उसका टाप अप लोन बैंक करेगी या नहीं करेगी आज से पहले अमरपाली के प्रजेक्ट पे बैंक लोन देने से मना कर रही थी तीसरा अथारिटी हमें कब और कैसे कंपलिशन सर्टिफिकेट देगा अपार्टमेंट वाइस देगा तावर वाइस देगा या फ्लैट वाइस देगा हमने 90-95% पैसे हम को दे चुक है है अमरपाली को तो बैलन प्रोजेक्ट बनाने के लिए पैसा कहा से आएगा लास्ताइम भी नवी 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 पैसे ना होनी के विए से प्रोजेक्ट को इस्टार्ट नहीं करा है we have stopped paying them from the last two years bank so they have calculated some interest on interest because we have not paid so the outstanding is becoming high and high and high so what do you suggest this this interest we are what what do we do with this interest interpretation जाना चाहता हूं की बायर को तीन मैने में कितना पैसा जमा कराना है दूसरा फिक डिपोजिट का interest किसके एकाउंट में जाएगा तीसरा एंबी सीसी अगर फ्लैट कम्प्रीट नहीं करके देता है तो एंटायर एमाउंट कैसे बायर को वापिस मिलेगा दो एंटायर को लाड़ हो एंटाल इंट से घ्ड़र कजसे lumière से टूँआ कर दो झाल झाल